हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निशा। आज मैं आप सबके साथ बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल मार्केट स्टाइल burger की recipe शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, burger बनाना शुरू करते हैं। burger बनाने के लिए हम सबसे पहले burger की tikki बनाकर तैयार करेंगे। तो tikki बनाने के लिए हमने सारी तैयारियां कर रखी हैं। तो ले लेते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में हम सबसे पहले ऑयल डाल देंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल के गर्म होते ही वन फोर्थ टी स्पून डाल देते हैं क्यूमन सीड्स। थोड़ा सा हम डाल देंगे फाइन चॉप्ड जिंजर और एक मीडियम साइज़ की प्याज कटी हुई डाल देते हैं। अच्छे से सारी चीज़ों को भून लेते हैं ऑयल के साथ। एक मिनट भूनने के बाद हम डाल देते हैं हरी मिर्च। हरी मिर्च आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। थोड़ी सी हम कटी हुई गाजर डाल देंगे, थोड़ी सी कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे और थोड़ी सी हम हरी मटर डाल देते हैं। जो भी सब्जियां आप चाहें वो ऐड कर सकते हो या इसमें से कुछ नहीं पसंद करते हो तो उसे स्किप भी कर सकते हो। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देते हैं। हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर डाल देंगे, one fourth teaspoon Kashmiri red chilli powder डाल देते हैं, वन थर्ड स्पून हम गरम मसाला डालेंगे और वन थर्ड स्पून हम डाल देते हैं mango powder, one third spoon डालेंगे गरम मसाला और अच्छे से सारे मसालों को मिक्स कर देते हैं। थोड़ा सा भीगा हुआ पोहा डाल देंगे। पोहा बाइंडिंग में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। और उबले हुए आलू डाल देते हैं। आलू को थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे। थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया डाल देते हैं। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और भून लेंगे। तो सारी चीज़ों को अच्छे से भूनने के बाद हम ले लेते हैं आलू मैशर और आलू मैशर से हम सारी सब्जियों को मैश कर लेते हैं। तो मैश करने से क्या होगा कि जो हम burger की tikki बनाएंगे तो वो बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार होंगी। आप देख सकते हो सारी चीज़ें अच्छे से मैश हो गई हैं। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और मिक्सचर को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। और इधर हमने ले लिया है एक बाउल में थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स और एक बाउल में हमने ले लिया है two tablespoon corn starch. Corn starch में हम थोड़ा सा पानी डाल के एक पतला घोल सा तैयार कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, थोड़ा सा गाढ़ा सा बैटर हम तैयार कर लेंगे कॉर्न स्टार्च का। इसे हम साइड में रख देते हैं। tikki बनाने के लिए तैयारी हो चुकी है। अब हम जो हमारा ये मिक्सचर है वो ठंडा हो चुका है, तो अब इसकी हम टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेते हैं, बिल्कुल इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, जो tikki हम बनाएंगे burger के लिए उसका साइज़ हम burger बन के हिसाब से ही रखेंगे और एक एक करके हम सारे ही टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो सारी टिक्कियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब हम क्या करेंगे, एक एक tikki को लेंगे और कॉर्न स्टार्च का जो हमने घोल बनाकर तैयार किया था उसमें हम डिप करेंगे। उसके बाद इसमें हम ऊपर से ब्रेड क्रम्स लगा देते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हो परफेक्ट tikki बनकर तैयार हो चुकी है। एक एक करके हम सारी टिक्कियाँ सेम प्रोसेस के साथ तैयार कर लेते हैं।
बहुत ही अच्छे से हमें घोल में डिप करना है और ब्रेड क्रम्स लगाते हुए हमें सारी टिक्कियों को तैयार कर लेना है। तो burger के लिए टिक्की बनाकर तैयार कर लिया है, इसे हम साइड में रखते हैं, चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। अब हम टिक्कियों को थोड़ा सा फ्राई करेंगे तो उसके लिए अब हम ले लेते हैं एक तवा, नॉन स्टिक तवा लेंगे, उसमें आप घी, ऑयल, बटर जो भी पसंद करते हो आप ले सकते हो। इस तरीके से थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में डालना है, ज़्यादा कहने का मतलब है कि टू से थ्री टेबल स्पून डालेंगे और ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें टिक्कियाँ अपनी फ्राई करेंगे। थोड़ा सा उलट पलट के हम फ्राई कर लेते हैं। क्रिस्पी होने तक हमें टिक्कियों को फ्राई करना है और इन्हें हम पलट देंगे। दूसरी साइड भी हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। बहुत ही परफेक्ट टिक्की फ्राई हो रही है और टिक्की को फ्राई होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये काम फटाफट से हो जाता है। आप देख सकते हो टिक्कियाँ हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो उलट पलट के हमने burger की टिक्की को क्रिस्पी क्रिस्पी फ्राई कर ली है। अब हम इन्हें थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे, एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इन्हें हम ठंडा हो जाने देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। और इस तरीके से हमने ले लिया है burger बन। burger बन को हम बीच से कट कर देते हैं और दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। सेम प्रोसेस से हम सारे ही बन को कट कर लेंगे। और इधर हम एक बाउल ले लेते हैं। बाउल में हम टू से थ्री टेबल स्पून टोमेटो केचप ले लेंगे, वन टेबल स्पून मेयोनीज़ ले लेंगे और अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। और हमारे burger बन के लिए सॉस तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब burger बनाकर तैयार कर लेते हैं। burger बनाने के लिए हम burger बन का एक हिस्सा ले लेते हैं, उसमें सॉस लगाएंगे और एक स्लाइस हम रख देते हैं पत्ता गोभी की और एक हम टिक्की रख देंगे। इस तरीके से हम चीज़ की स्लाइस रख देते हैं, ऊपर से हम वापस से सॉस लगा देंगे और टोमेटो की स्लाइस रख देते हैं, एक अनियन स्लाइस रखेंगे और इस तरीके से हम दूसरा हिस्सा ले लेते हैं बंद का, उस पर हम थोड़ा सा सॉस लगा देंगे और ऊपर रख देंगे। इस तरीके से हम टूथपिक से पिन कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, टूथपिक लगाने से क्या होगा, जो सैलेड वगैरह है वो गिरेगा नहीं, खाने में आसानी होगी और आप इसे अपने हिसाब से भी तैयार कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार ट्राई करें। आपको मेरी ये सिंपल सी burger की recipe कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई होगी तो please like my video and subscribe to my channel. Thank you so much.